नज़स्क्राइब दोस्तों, लक्षे को फोलो करते वक्त, दो तरे के ब्लोक्स, मतलब दो तरे के दिवारे आपका रास्ता रोखने की कुशिज करती हैं, फिजिकल ब्लोक्स और मेंटल ब्लोक्स, फिजिकल ब्लोक्स जैसे की रिसोर्सिस का अभाव या फिर फैमिली अच्छी ना होना, मगर दोस्तों, अगर willpower हो, अगर determination हो, अगर कुछ कर गुजरने की तमन्ना हो, तो physical blocks सायद आपका रास्ता नहीं रोक सकते हैं, काफी संतुष्टी का ऐसास होता है, जब हम यह सुनते हैं, रिक्षा चलाने वाले का बेटा या बेटी का selection हुआ, कूली के परिवार से कोई civil services में चुना जाता है, क्या दोस्तों ऐसी कहानिया बार बार यह साबित नहीं करती, physical blocks सिर्फ एक myth है, इसके अलावा और कुछ भी नहीं, यह सिर्फ एक excuse है, और इस excuse से दूर दूर तक आपका कोई नाता नहीं होना चाहिए, अब हम बात करते हैं mental blocks की, य एक meal में होते हैं 1.6 km, एक meal को cover करना आलमुष्ट 4 मिनट्स में, और exactly बात करें, तो 4 मिनट 6 सेकिंड्स में, और यह record कायम रहा आलमुष्ट 50 सालों तक, athletes के दिमाग में एक ही बात रहती थी, कि इस से कम समय में एक meal को cover किया ही नहीं जा सकता, और कोचिस भी यही बात सिख आते थे, कि बस आप इस record के नजदीक पहुद जाओ, आप जीत जाओगे, इस से कम समय में तो एक meal को par किया ही नहीं जा सकता, लेकिन यह record तूटा, और जैसे ही तूटा, आज आलमुष्ट 1000 लोगों ने इस record को तोड़ दिया है, यानि 4 मिनट से भी कम समय में एक meal को par कर ल दिया है, तो दोस्तों ऐसा क्या था, कि 50 सालों तक यह record तूट ही नहीं सका, यह सिरफ एक mental block था, एथलीट्स का, और जैसे ही यह mental block तूटा, यानि किसी एक person ने इस record को तोड़ा, उसके बाद अभी तक आलमुष्ट 1000 लोग इस record को तोड़ चुके हैं, और अभी फिलाल ज मक्यों को ले जाते वक्त, वो उनको जार, जार मतलब काँच के एक डबे में बंद करके ले जाते थे, और दोस्तों मक्यां अपने आपको टकर होने से बचाने के लिए बार बार जम्प करती थी, लेकिन उनका जो जम्प होता था, वो बहुत जादा नहीं होता था, सिरफ इतना होता था कि वो उपर धकन से ना तकरा पाएं, धीरे धीरे उन्होंने आद़क डाली उतना ही कुदने की, बस वो जार के धकन से ना तकराएं, और दोस्तों पताए बाद में क्या होता है, अगर उस जार का धकन खोल भी दिया जाए, तो मक्या बाहर नहीं निकलती, क्यो क्योंकि उनके दिमाग में एक mental block बन चुका है इससे उपर हम कूदेंगे तो हमारी टकर हो जाएगी इसलिए वो कोशिस भी नहीं करती दोस्तों चाहे अंचाहे हम भी न जाने कितने तरह के mental blocks हमारे दिमाग में बना लेते हैं मैं सुबह नहीं पर सकता मैं देर रात नहीं पर सकता मुझे 8 घंटे की नीन चाहिए मैं एक बार में 2 घंटे से जादा नहीं पर सकता मुझे science and tech नहीं आती art and culture मेरे बसकी नहीं है environment मेरे उपर से जाती है selection होना बहुत मुश्किल है ये सब कुछ नहीं है ये सिरफ और सिरफ mental blocks है और दोस्तों लक्सया प्राप्ति के लिए इन mental blocks को तोड़ना बहुत ज़रूरी है आप वो मक्ही बनिये जो एक लंबी jump के साथ कांस के उस डबे से बाहर निकल जाती है और एक बात जुरूर याद रखेगा आप अपने mental blocks को एक दम से नहीं तोड़ सकते अभ्यास के साथ धीरे धीरे आप अपने mental blocks को तोड़ेंगे इस परकार से धीरे धीरे अभ्यास के साथ आप अपने अंदर जो भी mental blocks है जिनको आपने ना चाते हुए भी establish कर लिया है उनको तोड़ दीजिये छोटे से सुरुवात करिए बड़े की ओर चले अंत में दोस्तों एक बात जुरूर कहना चाहूँगा स्मर्पित पर्यास अपने आप में एक प्रुसकार है यात्रा ज़्यादा मेहत्वपुन है इस मेहनत रूपी यात्रा में जिस परकार का इंसान आप बन जाते हो वो ज़्यादा मेहत्वपुन है थैंक यू